हमारे साथ बातचीत करने के लिए उत्तरप्रदेश के पूर्व डीजीपी और वरतमान में रासवा सांसर ब्रिजलाल जी सर जिस तरह से मुक्तार अंसारी की मृत्यू ही लगातार विवाद हुआ लेकिन आप पुलिस के सरवुच पत पर उत्तरप्रदेश में आप रहे जब मुक्तार अंसारी जब शुरू कर रहा था अपना जो गैंग बनाने के काम शुरू कर रहा था तब आपने उसको देखा किस तरह से तो क्या कुछ आपकी जानकारी में था किस तरह से मुक्तार अंस सिंग मकनु सिंग मुडियार गाउं के थे जो उसी थाना छेत में पड़ता है और वो हर्शंकर तिवारी के सूटर थे सत्तर कसी के दसक में जितने बड़े मर्डर हुए साधू सिंग मकनु सिंग किया करते थे यह उनका गुर्गा था इसको बदमासी कबड़ा सौक था तो ए इसके सिल्सले मेरी पुस्तक आई अभी डेड़ विश्वा जमीन यूपी कराम फाइल यह सीधा मुक्तार से जुड़ा हुआ है तो यह जब वहां मर्डर हो गया उसके बतीजों नो किया तो 10 अक्टूबर 85 को मकनु सिंग को अरंपत सिंग के बेटों ने जिसमें में था त और आरा में एक साहब सिंग होते थे इन सब लोगों ने मिल करके मकनु सिंग का मर्डर कर दिया जो मेन गुरू था मुक्तार अंसारी का और उसके बाद उस परिवार में गैंगवार चला इसका नाम तो नहीं आया लेकिन सबसे सेंसेशनल मर्डर इसने किया था दो जनवरी 86 को थाना साहित पूर छेतन में जब इसने दो भाई बिरंदर सिंग बेडा और डाक्टर राम बिलाज सिंग जो रंपस सिंग के बेटी थे उनको मार दिया फिर मुक्तार ने इनका बेटा रंपस सिंग का हवलदार राजिंदर सिंग बनारस ट्रेफिक लाइन में तनाब थ साधू सिंग जो था अब इसका गुरू था मुक्तार का वह अपना अफजाल अंसारी बिधायग बन चुका था उसके प्रयास से ये जेल से आगे हास्पिटल में उनके पत्नी को बच्चा हुआ था सुबा सुबा एक गाड़ी पहुंचती अंबेस्टर उसमें कुछ वरद संकर सी मार दिया घर कर नोकर मार दिया और साभश शिञ ले गया धानापुल वहां दो मार दिया इस तरह से साधू मकनूप गैंग समाँत हुआ तो उसकी गैंग की आमढ़ी मुक्तार अंसारी नहीं उधर ब्रिजेस और त्रिवुन मिल गए थे इन दोनों के गैनवार में दरजन नहीं हंडर्स में लोग मरे हैं तो इस तरह मुक्तार अंसारी की सुरुवात हुई लेकिन मुक्तार अंसारी जो राजनेतिक रूप से मजबूत हो करके एक बड़ा बदमास बना अपने भाई अ कम्रिस पार्टी से अब 93 में अच्छा उसी दोरान 93 में यह चुनाव लड़ना चाहता था और उस समय कासी राम जी यो मुलायम सिंह समझावता किया एक नारा चला मिले मुलायम कासी राम हवा में उड़ गया जैसर राम मुक्तार चाहता था गाजीपूर सदर से चुनाव रड़ना मानवर कासी राम जो जाते थे सबीदिन सिद्धीकी साब थे जो मुक्तार के साडू लगते थे गाजीपूर में वहीं रूकते थे तमाम जो बड़े बड़े नेता थे बाम सेफ के इसके मुक्तार अफजाल ने सोर्स लगा करके कि गाजी पुर सदर मुक्तार को मिल जा है मुक्तार जेल में था मानवर कासी राम इसके बाद भी टिकट इसको नहीं दिये उन्होंने अपने एक सायोगी बिस्वनात नाम मुनीब दलित थे उनको जनरल सीट से टिकट दिया 20 नॉम्बर 93 को सुबच चुनाओं के लिए ओट पड़ना था और 19 की रात में 11 बजे बिस्वनात नाम मुनीब दलित घर चे निकले और दो गाड़ियां आती है मोटरसाइक लेए और अत्रातर गोली मारती है मारती गया मुकतार अंसारी ने मारवाया क्यों उनको टिकट नहीं मिला तो चाहता था मुझे जितना अहरालत में तो अलेक्शन काउंटर मांड हो गया जब काउंटर मांड हो गया और 94 में बाई और उसने तो यहां तकिया जो S.P. गाजीपुर में उसके अंसार काम नहीं करते थे, मुक्तार रहने नहीं देता था। कुछ बड़े सब अच्छे अफ्सरतनात हुए। मैं कुछ के नाम बता दूँ। महीना च्छे दिन, सुवाज दूबे एक महीना बीस दिन, वीके गर्ग चार महीना दो दिन, वैभो कृष्णा दो दिन, आनंद कुलकांडी दो वहीना दस दिन, रविसंकर शभी एक महीना दो दिन, और जस्वेर सिंग एक दिन। तो मुक्तार ने ये किया, अगर उसके हमसार कोई S.P. नहीं काम करता तो रहता नहीं पाता था, और उनको रखता तो जिसके हमसार काम करने, और सही बात इसका काम क्या था अपराद। और जो सिपाही इसने भरती कराए, मैं एक साफ बना चाहता हूँ कि पॉलिटिकल के अलामा जो इसने भरती कराए, जो फूलिस फोर्स को क्रिमिनलाइज किया, तो इसके क्राइम को बढ़ाने में इसको मजबूत बनाने में पुरवांचल के पुलिस कर्मियों का बड़ा र चुनाओ हुआ, और आजी लानाटर ही नोडर अफसर होता है, हमारे पूरे प्रदेश ने बहुत अच्छा चुनाओ हुआ, गाजीपुर में चुनाओ होता था, मुक्तार ने दहसत फैलाने के लिए, जैसे सुबह चुनाओ हुआ, मुहमदाबाद इसका जो अपना में कस् चुनाओ है, एक बियार थे बीजे पीके अवरकर, उनको एक सैंताली से धड़ा धड़ गोली मारी दासत हो जाए, तमंचे से मार सकते थे, एक सैंताली से, फिर दिन में करीव एक वज़े मैं बैठा कंट्रोल डूमें देख रहा था, वहाँ पर एक अवलेस राय थे, मुन ना बजरंगी, ये सब चल रहे थे, और दीपक सरमा स्पी थे, रोकने का प्रयास नहीं, और मुझे आईजी जोन को भेजना पड़ा, केल मीना को, लेकिन तब तक मुक्तार का अपना काम कर चुका था, और ये 2004 में, ये सांसद बन गे, मैंने रेक्मंट किया था, ये गाज लेकिन मुझे भी मालूम होता रहता था, सेलेंदर सिंग थे, इसका नंबर सर्वलांस पर था, और ये 2004 की बात है, जनवरी, इसने लाइट मेशीन गन मंगवाई, और जिससे कि क्रशनानंद राय को 500 मीटर रेंज से मार दिया जाए, पावरफुल उपन होता है, हमारा और सलेंदर सिंग ने लाइट मिशिन गन और धेर सारे कार्थू पखट दी, पोटा होता था जो माननी अटल विहारी बाच पे जी ने बनवाया था, जिसको मन मोहन सिंग सरकार आते ही उसको खतम किया गया, तुस्टी करण की राजनीत में, तो पोटा का मकदमा काइम हो ग ताडित किया गया डिप्टी स्पी सलेंदर सिंग को कि दस फरवरी 2004 को उसने इस दिफा दे दिया, अब चुकि पोटा काम काइम हो चुका था, पर एजक्यूशन के लिए सासन में आया, माननी मुलाहिम सिंग जी ने मुक्तार अंसारी को परजक्यूट नहीं होने दिया, प ही ना कहीं, इस मौत के पीछे कोई ना कोई विवाद है, इसकी जाच होनी चाहिए, क्योंकि कुछ खुद आप पुलिस अद्कारी रहे हैं, यूपी स्टी एफ के आप चीफ रहे हैं, हर तरह के आपने जो दुर्दान तपरा दिया हैं, उसे आपने तो आप मुक्तार अंस पुदी मेस्टर इंक्वारी ओर्डर है, ये जो पार्टिया हैं, यही तो लाभानुईत होती थी, बताने कांग्रेस ने तो पंजाब में रखा इसको, जोगी आदितनास लाए, समाजबादी पार्टी तो इसको पालती रही, आपको याद होगा जब मुक्तार अंसारी को लाया जा रहा था पंजाब से, तो अखलेस काते थे कि रास्ते में कहीं इसको गाड़ी न पलट दी जाए, अतिका हमत के बारे में अखलेस नहीं कहा था, गाड़ी न पलट दी जाए, लेकिन अखलेस यादो कांग्रेस नहीं देखेंगे कि पतनी पर क्या भी था, जो इसन जो clear cut case है, उसमें वो आ चुका है, जांच हो रहा है, investigation हो रहा है, इसमें कोई CVI जांच की जरूत नहीं है, यह किवल वही लोग हैं, जो उससे, जो ओट बैंग के सौधागर हैं, और Congress तो वही है, जो पंजाब में रख करके इसको पालती थी, और समाजबादी पार्टी का त मजबूत बनाया, और जेल में, गाजीपूर जेल में समाजबादी पार्टी थी, अरे मुलायम सिंग जी तो जब राजू पाल के हत्या कांड हुई, दिन दाड़े और भी एक हैसने ताली चली थी, तो उन्होंने clear cut clean sheet दिया, कि अतीह कामद वसरप का कोई रोल नहीं है, ए तो समाजबादी पार्टी तो बदमासों को पालने वाली, जितने बड़े बदमास उत्रप्रेस के, उसको समाजबादी पार्टी पाला, इतने नहीं, चंबल के ठकायत, चैव निर्व गुजर हो, ददुआ ठोकिया हो, मैंने का नहीं, ददुआ के बाई और उसके बेटा और भाईयों को मुलाइम सिंजने समाजबादी में, उस समय दिया, जब ददुआ पर साथ लाग का इनाम था, फरार था, तो इवन एलक्षन जब आते थे, तो चंबल के ठकायत फरमान जारी करते थे, समाजबादी पार्टी कोश्म देते थे, निर्वे गुजर इतना वो पापुलर हो गया था, मीडिया चली जाती थी, तो काता था, मैं तो समाजबादी पार्टी का हीरो हूँ, उसका फरमान जारी करते थे, बूत कैप्चरिंग चंबल रेंज में होती थी, ढकायतों से, आज जोगी राज है, चंबल समाप्त हो गया, जितने माफिया कुछ मार से कमाई की अटाइच कर ली गई है, तो ये जोगी राज है, मोदी राज है, इसमें जीरो टालरेंस है, और ये आज इस्तिती ये बनी है, तब उत्तर प्रदेश में 40 लाग करोड का इन्वेस्टमेंट आया है, और जो पांच टिलियन की एकोनामी हम लोग कलपना कर रहे है कि उसको हम डेट दो साल में अचीव करेंगे, उसमें एक टिलियन डालर की कंट्रिबूशन उत्तर प्रदेश का होगा, जो गिया दितनात का होगा। एक मुकाम हासिल किया, उन सब बातों के बारे में ब्रिजलाल जी ने जानकरी दी, केमरापरसन संजी वर्मा के साथ, पवन गौड नपकीटीन, दिल्ली